हारू फीक्स सैमसंग S2 प्लास फ्लाइट मोट नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर आप सभी का थिकिराज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के दिवाइस में फ्लाइ सब्सक्राब करते हैं तो यहीरा वाला दोस्तों आपकोáis का फिक्स हो जाना चाहिए अब की डिवाइस में एंदें दोस्तों आपका प्रॉब्लेम भी सौफ हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप ओनलाइन पैसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फोलो करके मेसेज कर सकत है चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और यहां पर दूस्तौं देखते हैं किसरे स्कोем किस दो सकते हैं सबसे बेक करें स्क्रॉल डाउन करके जेनरल मेनेच्मेंट पर जाए और यहां पर आपको रिसेर ऑप्षिन सले करना है सबसे पहले रिसेट नेट्रोक सेटिंग पर क्लिक कीजिए और रिसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पास्डोड यहां पर भर दीजिए ठीक है मोबाइल प्रॉब्लेम पासूट भरने के बार अपका नेट्रॉक सेटिंग रिसेट हो जाएगा उसके बाद चेक करके देखे अगर सॉल्फ हो जाते प्रॉब्लम ठीक है लेकिन अगर आपको अब भी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप रिसेट और सेटिंग पर क्लिक करें एंड reset setting पर क्लिक करके mobile password स्थासर दीजेगा mobile भरने के बाद दोस आपका सेटिंग रिसेट हो जाइगा एनsti lin-mobile को restart किजिए restart करने के बाद connection पर जाए और दोबारा से flight mode को control करने कि कोशिश के तरहिए गापका problem सौल्फ हो जाना चाहिए अगर सौल्फ हो जाता है ठीक है अगर आपको अम्हीन हो तो दोस्तों आप स्यूप्य को अपडेट कर ले न ये इस अज़ए रफड़ेट करने के पाद जो प्रॉल्फेय को अपडेट करें साफ करें जी से होगा दोस्तों आप친 उसके अपने फ्लाइट सो चुका उचका होना तो इस लिए दोस्तों यहां पर आभी भी आपका फ्लाइट मोड काम नहीं करें आपने सब कुछ सॉलीशन किया सोफ़ेर को भी अपडेट किया फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो जेनुरेल मेनेश्मेंट पर जाए इस स्क्रॉल डाउन कीजिए रिसेट पर क्लिक किजिए फेक्ट झाल स्क्रास पर आपका उत्तों यह प्रॉब्लम आ सॉलीशन के एपका और जबिए जए वेग्ट वेगार आपका पर जाए वेग्टेट क्वेशन के देन सॉलीशन का भी लिए सॉलीशन